मद्रासी बहू।
अरे यार, मेरी माँ नहीं मानेगी साउथ इंडियन लड़की के लिए।
अरे यार, तो किसी और से शादी कर लो ना। मैं भी अम्मा अप्पा के कहने पर किसी और जगह पर शादी कर लेती हूँ।
अरे पागल हो गई हो क्या? शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे, नहीं तो कंवारा रहूंगा हमेशा।
अयो माँ, कंवारा रहेगा तो घर कैसे चलेगा ना? शादी तो करने का ना रे बाबा।
<laughs> कितनी भोली हो तुम। अच्छा मैं बात करता हूँ घर पर, तुम भी बात कर लेना अपने घर पर।
मेरे मम्मी पापा को ना प्रॉब्लम केवल एजुकेशन से होती।
अरे यार होती नहीं होता है वो। खैर लैंग्वेज प्रॉब्लम भी है, करना पड़ेगा कुछ।
राकेश घर आता है।
अरे दादी, ये पराठा और छोले खा खा कर तो पेट का पिटारा बन रहा है, क्या करें?
अरे तेरे बाप को भी ये पंजाबन ही पसंद आनी थी, न जाने क्या देखा, जब से आई है शरीर को तो भटूरा बना दिया है।
<laughs> दादी, मैं माँ को मासी से बात करते सुन रहा था, बोल रही थी कि मेरे लिए भी कोई पंजाबी लाएंगी।
अरे नहीं नहीं, ऐसे कैसे पंजाबी लाएगी, ये घर में एक ही पंजाबन काफी है। वैसे मैं तो कोई बिहारी ही पसंद करूंगी, तेरे लिए कम से कम तेल घी सोच कर तो डालेगी खाने में।
दादी, वैसे हेल्थ के लिए सबसे अच्छा होता है साउथ इंडियन खाना, ना तेल ना घी, केवल चावल और दाल, लाइट फूड। मैं तो कहता हूँ साउथ इंडियन आएगी तो पढ़ी लिखी भी होगी और भाषा भी नहीं समझेगी आपकी, तो फिर ना लड़ाई ना झगड़ा, बस आराम ही आराम।
हाँ हाँ, ये तो ठीक बोल रहा है राकेश। मैं कल ही मैट्रिमोनियल साइट पर तेरी पत्री के साथ डाल दूंगी कि साउथ इंडियन बहू चाहिए।
तभी वहां राकेश की माँ भी आ जाती है।
हाँ हाँ, अगर ऐसी लड़की मिल जाए जिसको हमारी भाषा ही समझ में ना आए तो समझ लो कि मजा ही आ जाएगा, ना कोई टेंशन ना झगड़ा।
राकेश को तो लगता है कि जैसे उसे मुंह मांगी मुराद मिल गई। वो अगले दिन रिद्धिमा को लेकर घर आ जाता है।
अरे वाह, कितने सुंदर नैन नक्श है। नाम क्या है बेटा?
अयो माँ, मेरा नाम रिद्धिमा होती।
<laughs> अरे कितना मीठा लग रहा है ना इसके मुंह से हिंदी। <laughs> अब माँ, मैं रिद्धिमा से शादी करना चाहता हूँ। इसके घर वालों को तो मैं पसंद हूँ, आप लोग भी देख लीजिए लड़की।
आया देख लीजिए लड़की, कोई पसंद नहीं आया तो मैं है ना शादी के लिए।
अरे मैं तुम्हारे लिए ही बोल रहा हूँ यार।
अच्छा, क्या क्या बना लेती हो बेटा?
अम, अम्मा सब बना लेते हैं। जो बोले कि लास्ट ईयर में एक ऐप बनाया जिससे लोगों के घरों में ना खाना आ जाता है एक क्लिक में। उससे पहले ना मैंने कार के टायर का पंक्चर था ना, उसको भी ठीक कर लिया। मैं कोशिश करती अम्मा मैं खुद ही सब बना लूं।
रिद्धिमा, वो लोग खाने के बारे में पूछ रहे हैं, किचन में क्या बना लेती हो?
अरे यो ऐसा क्या, मैं इडली डोसा वड़ा सब बना लेते।
और आलू का पराठा?
अरे नहीं नहीं, छी छी, वो तो कभी नहीं, इट्स अनहेल्दी। उसमें मक्खन डालकर कई उल्लू लोग खाते, मैंने टीवी में देखी ना।
राकेश अपनी माँ को देखकर हंसता है। <laughs> माँ, इसे कुछ भी नहीं पता, बहुत सीधी है ये। हाँ हाँ, एक तेज तो मैं ही हूं ना। वैसे लड़की अच्छी है, मुझे तो मंजूर है, बाकी तेरी दादी से पूछ ले।
हाँ हाँ, मुझे भी पसंद है ये लड़की, कम से कम डाइट कंट्रोल तो हो ही जाएगा घर में। तो क्या अम्मा मैं सिर्फ खाना पकाने को इस घर में शादी करके आती?
अरे नहीं नहीं, वो लोग मजाक कर रहे हैं।
मजाक? मैंने कौन सा मजाक कर दिया भाई?
रिद्धिमा की शादी राकेश के साथ हो जाती है और एक घर में पंजाबी सास को मिल जाती है साउथ इंडियन बहू। अरे बहू, जरा मक्खन तो पकड़ियो।
मक्खन? मक्खन तो मैं फेंक देती, वो किसी काम का नहीं होता।
अरे पागल हो गई हो क्या? मक्खन फेंक दिया, अब पराठे में क्या लगाऊंगी मैं?
परट नहीं, परट नहीं, इडली खाने का, और वो भी इस केले के पत्ते में जमीन के ऊपर बैठकर।
<laughs> जमीन पर? अरे जमीन में बैठ जाऊंगी तो उठूंगी कैसे?
अम्मा यही बात होता, यही बात होता। मक्खन घी खा खा कर चर्बी चढ़ा लेता, अब हेल्दी खाता तो चर्बी घटता ना। <laughs> मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है ये खाना। बहु बुरा मत मानना, लेकिन एक बात बताओ, तुम्हारे यहाँ सब काले रंग के क्यों होते हैं? अये यो वो दादी, बुरा क्यों मानने का? काला इसलिए होता क्योंकि वहां का मौसम गर्म होती। अरे काले और ऊपर से चुप रहने वाले, तुम लोग नॉर्थ इंडियन से दूर क्यों रहते हो ये तो बताओ। दूर नहीं, दूर नहीं रहती, वो लोग दूर रखती, क्योंकि हम लोगों की भाषा में दिक्कत होती ना।
हम्म, और एक बात, अस्पताल में भी तुम लोग ही सिर्फ ज्यादा काम क्यों करते हो?
अरे कुछ भी, ऐसा कुछ भी नहीं होती अम्मा। वैसे भी हम लोगों की हॉस्पिटलिटी अच्छी होती। मेरी दादी को तो पुरस्कार मिली है बहुत अच्छे नर्स का।
अच्छा अच्छा, चलो शाम को राकेश की बुआ के घर खाना है, तैयार हो जाना।
शाम को रिद्धिमा सिंपल सी साड़ी में सोने के गहने और गजरा लगाकर तैयार होकर आ जाती है।
अरे बहू तैयार हुई कि नहीं?
अम्मा मैं तैयार ही होती, देख।
माँ वो पंजाबियों की तरह तैयार नहीं होती है, फुल मेकअप, चटकीला सूट, और ये क्या लगाया आपने बालों में? अरे परांदा कहते इसे।
अरे सास बहू तैयार तो हो गई, लेकिन सजावट तो सास की बहू जैसी और बहू की सास जैसी है। <laughs>
अम्मा मैं नहीं पहन सकती इतना चटक माटक, मेरे को शर्म आता।
और इतना सिंपल तो मैं मंदिर के लिए भी पहन कर ना जाऊं। अरे माँ ठीक है ना, जिसे जैसा सजना है सजो। हाँ लेकिन ये बहू है, बहू की तरह रहना। ये क्या बुढ़िया जैसे रंग की साड़ी पहन ली है।
आपको खुद को देख कर लगता ही कि रामलीला शुरू होने को होता।
रिद्धिमा, ये माँ का कल्चर है, इसके लिए ऐसा मत बोलो।
और तुम्हारी माँ हमको जो बोलती वो मैं सुनती क्या?
हाँ माँ, रिद्धिमा के यहाँ भी ऐसे तैयार होते हैं, तो आप उसकी बुराई क्यों कर रही हैं? ठीक ही तो लग रही है वो। अरे वही तो मैं बोल रही हूँ कि ठीक ही लग रही है, अच्छी नहीं लग रही।
अरे बहू क्यों बोल रही हो? जब तू हमारे यहाँ आई थी तो तेरी भी तो कितनी बातें बनती थी। लोग तो तेरे लिए ये भी कहते थे कि रेखा बहन की बहू तो डार्क लिपस्टिक उठते ही लगा लेती है। लेकिन मैंने कुछ कहा क्या तुझसे? वो तेरा शौक था, तेरे यहाँ वैसा चलता था, तो अब ये रिद्धिमा बहू के घर भी ऐसा ही चलता होगा।
सास का मुंह अपनी सास की बात सुनकर उतर जाता है। रिद्धिमा समझ जाती है। अपने माथे की बिंदी निकालकर वो सास के माथे पर लगा देती है।
अम्मा अब ठीक है जी। अब ना अम्मा मैं क्या बोलता, थोड़ा थोड़ा आप मेरे को जैसा बने हैं और थोड़ा थोड़ा मैं आपके जैसा बनती।